जैमा इंद्राक्षी जयंबे इंद्राक्षी धाम में दर्शुकू आप सभी का महारतिक स्वागत करते हैं आज के दिन जात्कों का जनम दिवासे मेरी जैनिवर्सरी हैं सभी को हमारे तरफ से बहुत बहुत शुक्त करना है आज हम बात करने वाले हैं मंगल के राशी परिवर्तन के बारे में कल मंगल राशी परिवर्तन कर रहे हैं मंगल अपनी नीच राशी से कर्क राशी से निकल करके मंगल सिंग राशी में जा रहे हैं और सिंग राशी में जाने पर शनी से द्रश्टिगर सम सब्तक योग कल बन और क्या हमें मंगल से हमें श्वक्त की प्राप्ती हो शुबफल की प्राप्ती हो उसके लिए हमें क्या उपाई करने चाहिए आए पहले देखते हैं आज का मपंचान मंगल एक बहुत अच्छे ग्रह हैं और मंगल जब देने पर आते हैं तो एमंगल को भी मंगल कर देते हैं जीवन में मंगलता प्राप्ती होती है जीवन में शुक्ता की प्राप्ती होती है और मंगल कारिये जो हमारे रुके हुए होते हैं वो बनने प्रारब हो जाते हैं मंगल हमें वीर रस की प्राप्थी कराते हैं मंगल वीर रस से ओत प्रोथ हैं अर्थाद मंगल वीरता के विसूचक हैं युद्ध के नायक हैं सैनापती हैं तो मंगल एक बहुत बड़े गिरे हैं तो किस प्रकार से हैं मंगल का फल प्राप्थ होगा समस्तरासियों को तो कास मिग्रहों की क्या इस्तिती रहेगी एक नजर डालें देखिए एक जुलाई दो बज करके 17 मिनट से यानि के कल से मंगल का गोच्च सिंग रासी में होगा मंगल सिंग रासी में चले जाएंगे ये नीचे मिश लगन की कुंडली है और लगन में ही गुरू और राहू यान तुला के केतू, ब्रश्चिक के चंद्रमा, शनी कहने का भाव कि किस प्रकार से आप देखने हैं मंगल पंचम में हैं तो सनी की समसब्तक द्रश्टी मंगल और शनी की आपस में पढ़ रही है तो कहने का भाव ये समसब्तक योग भी बनेगा इसमें कहीं ने कहीं बाजार जो मार्केट की इस्तिती है, जैसे सोना है, गर्म वस्तुएं हैं, गुड़ है, तेल है, तिलहन हैं, इनमें कहीं ने कहीं कुछ हाल देखा जा सकता बाजार तेजी मंदी के दौर से इसमें गुजरेगा साथ में ही आपकी कोई भी रासी हो सकती है, कोई भी लगन हो सकता, क्योंकि सभी का एकसा तो नहीं होता, यहां तो हमने केवल आपको मेश लगन के हिसाब से बताया है, लेकिन किसी का कोई लगन है, किसी का कोई लगन है, सब का अलग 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 लगन होगा, लेकिन फिर अभी शानी और मंगल की जो ये आपस में द्रश्टी है इसको बहुत लोग कमजोर भी समझते हैं लेकिन कुछ लोग शेर मार्केट या मार्केट में जो जो चीजे हमने बताई हैं उनके उपर इनका इफेक्ट अच्छा ही आएगा अब मंगल हैं चुकि अपने आप में बड़े गिरहे हैं और मंगल किस प्रकार के गिरहे हैं सबी जानते हैं सिंग रासी में उनका बैठना सिंग रासी में मंगल का बैठना और जैसे ही अगर किसी का मेश लगन है पंचम की बात करें तो कहीं न कहीं थोड़ी सी क्रोज की मात रखो यह बढ़ा सकते हैं आपके अंदर तेजी जैसे दे सकते हैं लेकिन बहुत लोगों को अच्छी प्रोपर्टी का ये फाइदा भी ये यूती ये योग दिलाने वाला है कहीं ने कहीं कुछ लोगों के बिगड़े कारिये भी ये कराने वाला है और ये कब से कब तक रहे करे कि आपके जीवन में कोई दिक्कत आए भगवान की करपा से मंगल देव की करपा से आपके जीवन में मंगलता रहे एक मईना अठारा दिन का ये समय आपको सुब समय की रूप में महसूस हो और सुबता पाने के लिए आए मंगल से संबंदित हम कुछ उपाए बताते है चाहें आपकी मेस रासी हो, चाहें आपकी मेस रासी हो, चाहें आपकी मीन रासी हो समस्त रासियों के जातक ये विशेश उपाय करेंगे तो उन्हें लाव की प्राप्ति हो हमें उपाय क्या करना है? हमें उपाय करना है मंगलवार से प्रारम करना है मंगल वार की सुबा इस्तनान आदी करकर के बैठ जाएं हमारी हतेली में दो इस्थानों पर मंगल ग्रह होते हैं अंगुठे के हैं मंगल A और होते हैं मंगल B हमें दोनों इस्थानों पर लाल रंका तिलक हलका हलका लगाना है सीधे हाथ में और मस्तक के उपर भी हमें लाल रंग का तिलक लगा लेना इससे मंगल सुबता की तरफ आते हैं और दूसरी बात गुड ले लें गुड की पांच पेड़ी ले लें क्योंकि सिंग रासी में जा रहे हैं सिंग रासी का स्थान पंचम है पांच चाहें एक ही तीन मंगलवार खिला दें मंगल की शुबता आपको प्रयाप्त होगी ही होगी तीन मंगलवार ही प्रियास करें तांबे का सिक्का लाल कागज में लपेट करके या लाल किसी छोटी थैली में डाल करके या लाल कपड़े में बांध करके आप अपनी पॉकेट में पर्स में तीन मंगलवार या चार मंगलवार या अठारा अगस्त तक जितने भी मंगलवार आते हैं उन मंगलवारों में अपने संग रखें और एक बार सिक्के को जब हर मंगलवार बाकी के दिन निकालने जब सुबह सुबह सिक्का अपने पर्स में या अपने पॉकेट में रखें त मांबा मंगल की धातू मानी जाती है आपको बहुत अच्छा लाद पर बिनेगा छोटा सब मंगल यंत्र हो तो वो भी लालकपड़े में रप करके आप रख सकते हैं नौ मुखी के नौरुद्राक्स पहनने या तीन पहनने इस इस्टिती में अच्छे रहते हैं घर में मंगल यंत्र है, मंगल वीशा यंत्र है, मंगल वीशा और मंगल यंत्र एक ही कहलाते हैं, कोई भी आपके पास विशेस परकार से मंगल यंत्र है, हाँ, मंगल के 108 नाम बाला यंत्र अलग होता है, मंगल के 54 नाम बाला यंत्र अलग होता है, और मंगल की जो संख्यात् रख दरश्टी वाला यंत्र होता वो अलग होता लेकिन अगर मंगल के रूप में आपको यंत्र रश्मा चाहते हैं तो मंगल भी सा यंत्र सकते हैं सेम इफेक्ट उसका आता आपके घर में मंगल यंत्र हो हर मंगल वार धूप दीब दीजिए लाल फूल चड़ाइए और मंगल दीवता के तीन मंगल वार चार मंगल वार एक स्वार नाम पढ़ लिजिए या मंगल का विजात्तनक मंत्र पढ़ लिजिए मंत्र हम आपको बता देते हैं ओम क्राम क्रीम क्राम से भोमायनमा दुवारा सुन ले ओम क्राम करीम क्राम से भोमायनमा ठीक है आपने नोट कर लिया ओम क्राम करीम क्राम से भोमायनमा इस मंगल के विजात्मक मंत्र को रुद्राक्स की माला से या लालचंदन की माला से एक माला चार मंगल वार पाच मंगल वार जपेंगे प्रभु की करपा बनेंगे देखो छोटे-छोटे उपाय होते हैं लेकिन इससे हमारे ग्रह बलवान बनते हैं और ग्रह का संबन ग्रहों के मंत्र से भी है इसलिए मंगल का ये विजात्प्रण मंत्र है अज्बुत द्रष्टी से अज्बुत लाब की प्राफ्टी आपको कराता है बिलकुल डरने के जोट नहीं है ग्रह आज परिवर्तित नहीं हो रहे हैं ये सदियों से सिलसला चला आ रहा हर महीने ग्रह बदलते हैं शनी जो है वो बड़े ग्रे यह वो दो-ड़ाई साल के अवस्ता में जा करकर बदलते मृस्पति साल स्वा साल के बँभस्ता में बदलते हैं आप बहुत ज्यधा डरा ना करें चु कि ये चक्र चाल ये ग्रहों की गोचर गदी चली आ रही है और चलती रहेगी हम रहे ना रहे लेकिन भाई ग्रह तो चलाय मान है है ना सूरिय है कहीं रात में दिखते हैं तो कहीं दिन में दिखते हैं हमारे यह रात होती है कहीं दिन होता तो ये धूम च्छाम की जिंदगी है बस हमें अच्छे उपाई कर लेने चाहिए ताकि हमारी जीवन के उपर ग्रहों का अच्छा प्रभाव पड़े और भगवान का नाम लेने से, दान करने से, बिजात्रक मंत्र जपने से जीवन में सुधार तो आता ही आता है तो बस ये इतना कर लीजेगा, निश्चित तोर से आपको लाप की प्राप्ति होगी तीक है और ये उपाई हम अक्सर आपको यदा कदा कुछ ऐसे ही सेम से उपाई बताते हैं ताकि आपको अन्य उपाईों में परेसान नहोना पोड़े हनमान जी की साधना, मंगलवार करने से मंगल ग्रह में बल आता है हनमान जी को नवेद्य है, यानि कि मीठा, मीठा कुछ भी चढ़ाने से और खास्तोर से गुड़ की मिठाई, यदि मंगलवार आप चढ़ाते हैं और कोई उपाई आप नहीं कर पाते हैं घर में चढ़ाएं, मंदर जाके चढ़ाएं, गुड़ वाले मिठाई चढ़ा दें एक बार सुन्दर तरीके से सुन्दर कांड या हनमान चाली सा पढ़ ले तो भी आपके मंगल वलवान हो जाएंगे तो आईए जुटते हैं हनमान जी महाराज से आपके उपर मंगल देव की करपा बरस्ती राएंगे मनो जवं मारुत तुल्य वेगं जितेंद्रियं वोद्धिमताम वरिष्टं वातात्मजंबा नरयूत्य मुक्कं स्रीराम दूतं सरणं प्रवद्दे रामाया राम भद्राया राम चंद्राय वेदसे स्री रगुनात नाधाया सीताया पताय नमाहा शिरी हनुमंताय नमाहा कवच बनाले ध्यान गरें मंगल का शुप प्रभाव हनमान जी की करप आपको प्राथ हो रही है आप देखो साथ को हो सकता है ये वीडियो आप हमारी बाद में देख रहे हो तो यदि आप ये हमारा आंक ये वीडियो मंगल की राशी परिवर्दन का दस दिन बात देखें पंदरा दिन बात देखें तो भी जितना समय आपके पास है एक दो मंगलवार है आप उपाए कर लेना अब हम उसकी बात करते हैं दिख्षा समारो की एक मिनट का समय आप कर लेंगे आग तीस तारीक हो चुकी है तीस जून है सिर्फ दो दिन बाकी है एक जुलाई और दो जलाई और तीन जुलाई पो आपको जो आकर के दिख्षा ले रहे हैं उन्हें आना है साड़े दस विए तक आप पहुच जाना सभी को हमने एड्रस भेज दिये हैं किसी के पास एड्रस और लोकेशन ना पहुची हो तो वो करप्या करके हमारे संस्तान में फोन कर लें क्योंकि संडे को संस्तान की छुट्टी रहती है इसलिए धान रखना तीन जुलाई का ये तो आज में और कल में पूरा एड्रस लेले ले लोकेशन लेले अब ये जुम्मेदारी आपकी बनती है हमने सब को भीज दिया कोई रह भी गया हो तो वो जरूर मांग रहे हैं लाइव कारिकरम बहेगा आकर भी आप दिख्शा ले रहे हैं दिल्ले में ही आना है सूरज मल जगा है आराम से आपको मिल जाएगी और दिल्ली के तो किसी भी कोने में एड्रस होना चाहिए आराम से व्यक्ति पहुंच जाता है साड़े दसविस तक आपको पोचना है और बहुत अच्छे से पूजन करना है और एक यहां पूजन सामगरी उन लोगों के लिए कल के अंक में हम बता रहे हैं जो लोग ओनलाइन दिख्शा लेने के चुक हैं जो लाइव कारिकरम देख करके गुर्देव का पूजन तो उन्हें क्या-क्या सामगरी चाहिए कल के अंक में हम आपको बताने वादे आप स्वस्त रहें सुखी रहें इनी शुक्कामनाव के साथ हम अपनी वाणी को घ्राम देते हैं जय जय अब्बे मैं मन्ची कभी हूं basically मुझे बहुत दिनों से इस बात की तलास थी कि मैं कभ करता हूं यह मेरी वो तलाश आज फूरी हो गई बस इससे ज़्यादा माने किस कर से किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्त रेखा एवं वास्तु विशेशग्य प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्माजी से नोट शिवर में भाग लेने हैं तू एवं व्यक हो देख सके हमारा कारिकरम सबसे पहले और अधिक जानकारे के लिए पेस्बुक पेश को लाइक करना ना भूलें कि अ कि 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 दिनले पैंजा जाना आजे जाता आजे जाता आजे जाता यो नो सार्थी आलता तैजादन सार्थी इए